जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों के कमेंट आते हैं, बहुत सारे भाई लोग कमेंट करते हैं कि सर ssc gd की इस बार जो cut off है वो कितनी रह सकती है, आपको क्या लगता है? क्योंकि अभी जैसे जैसे अब नज़दीक समय आ रहा है कि ssc gd की आपको पता है cut off आने वाली है अगले दो से चार दिन में। आप सभी को पता है कि बहुत जल्द अब cut off आने वाली है, फिजिकल के लिए भी आंकड़े जारी होने वाले कि कौन फिजिकल करेगा कौन नहीं करेगा। तो उसी समय एक क्यूरियोसिटी बढ़ जाती है कि सर physical cut off कितनी जा सकती है इस बार का जो पेपर था उसके लेवल के अनुसार। तो इसीलिए आप सभी के उन कमेंट्स की रिप्लाई के लिए सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ssc gd में जो cut off है वो तीन बार आती है। अभी आपकी एक cut off आएगी फिजिकल के लिए, तो इसमें एक खास बात होगी कि इसमें कुछ नॉर्मलाइजेशन के आंकड़े जुड़े जाएंगे। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर नॉर्मलाइजेशन के आंकड़े क्या फाइनल मेरिट में जुड़ते हैं या पहली cut off में? तो मैं आपको बताऊं बेटा कि नॉर्मलाइजेशन जो सबसे पहले cut off आती है उसमें जुड़ता है कि आपके नॉर्मलाइजेशन से कितने नंबर बढ़े। उसके बाद की जो cut off आएंगे उनमें कोई नॉर्मलाइजेशन कुछ नहीं होना, ठीक है। ये cut off आएगी किसके लिए? फिजिकल के लिए आएगी सबसे पहले cut off, जिसमें नॉर्मलाइजेशन के आंकड़े भी जोड़े जाएंगे। जब आपका फिजिकल होगा तो जितने लोग फिजिकल में पास होंगे, फिजिकल के ssc gd में कोई भी नंबर नहीं है, लेकिन आप सभी को पता है जैसे लड़कों के लिए पांच किलोमीटर रनिंग, चेस्ट अस्सी से पिचासी यानी जनरल कास्टों के लिए, और जो छूट है उनको रहती है, हाइट एक सौ सत्तर सेमी। ये जो क्राइटेरिया ये पास करना जरूरी है। लड़कियों के लिए सोलह सौ मीटर की रनिंग होती है, आपको पता, हाइट एक सौ सत्तावन सेमी, चेस्ट मेजरमेंट उनका होता नहीं, वजन वजन ये सब चेक होते हैं, आप सबको पता। साथ में इसके इसी समय डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, तो उसको भी क्लेरिफाई करना बहुत जरूरी है। बहुत सारे लोग डॉक्यूमेंट्स में और फिजिकल में निकल जाते हैं, यानी जितने लोग फिजिकल की पहले ये cut off आती है इसके अंदर होते हैं, इसमें से लगभग तीस परसेंट लोग फिजिकल और डॉक्यूमेंट्स में बाहर हो जाते हैं। ये मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं। इसके बाद में जो अगली cut off आती है वो आती है लाडलो मेडिकल के लिए। मेडिकल के लिए cut off किनकी आती है? जो फिजिकल पास करते हैं उन बच्चों में से मेडिकल होता है। मेडिकल लगभग तीन गुना बच्चों का किया जाता है, यानी इस बार पच्चीस हजार के आसपास की वैकेंसी है, पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पोस्ट की वैकेंसी आप सभी को पता है। तो मेडिकल जो होगा वो लगभग पिचहत्तर हजार से लेके एक लाख बच्चों तक का मेडिकल होगा। तो यानी इस फिजिकल में जितने बच्चे पास करेंगे उनमें से केवल एक लाख यानी मैक्सिमम एक लाख, बहुत मुश्किल केस में पिचहत्तर से अस्सी या नब्बे के आसपास तक बच्चे पास करेंगे और उनका होगा मेडिकल। अब मेडिकल में क्या होगा मैं आपको बता दूं कि मेडिकल में लगभग इनमें से तीस परसेंट के आसपास, पंद्रह से लेकर तीस परसेंट के आसपास बच्चे मेडिकल अनफिट हो जाते हैं या उनको रीमेडिकल पॉइंट मिलते हैं जो बाद में नहीं टूटते हैं। तो इनमें से ये मान के चलिए कि पच्चीस हजार पोस्ट पर लगभग जो कंपटीशन रहता है या बच्चे जो रहेंगे साठ हजार के आसपास, साठ हजार या मैक्सिमम होता है कि साठ से सत्तर के बीच में बच्चे रहेंगे फाइनल cut off के लिए। अभी जैसे मैं आपको ये आंकड़ा कैसे बता रहा हूँ इतना स्पष्ट रूप से मैं आपको बताऊं कि दो हज़ार अठारह वाली वैकेंसी आप सभी को पता है साठ हजार पोस्ट, लगभग बासठ हजार पोस्ट की वैकेंसी थी। कितनी थी बेटा? बासठ हजार की। तो आप बोलोगे कि गुरुजी बासठ हजार में से पास कितनों को किया था? तो मैं बताऊं फाइनल मेरिट में बासठ हजार में से लाड लो एक लाख नौ हजार के लमसम बच्चे फाइनल cut off में रोके गए थे, जिनमें से बासठ हजार बच्चों को मेरिट देनी थी। लेकिन फिर मेरिट के समय हुआ क्या था, चौपन हजार बच्चों को मेरिट में नाम लिस्टेड किया गया था। कुछ तो पोस्ट खाली, लगभग तीन हजार तो पोस्ट खाली रह गई थी और कुछ एक्स सर्विसमैन की जो पोस्ट थी अट्ठावन सौ और दो पोस्ट वो खाली रह गई थी। इसमें से कुछ पोस्टें ये भी है, ठीक है, इस वजह से इस प्रकार से लिस्टेड किया जाता है। तो इस बार भी पच्चीस हजार पोस्ट की वैकेंसी है, तो लगभग ये मान के चलिए कि इसमें लगभग साठ हजार से लेकर सत्तर हजार तक के बच्चे मेडिकली फिट होंगे। इनकी बनेगी फाइनल मेरिट। अब दो क्वेश्चन आते हैं, पहला तो सर इस बार की cut off फिजिकल की क्या रहेगी और दूसरा की फिजिकली cut off और फाइनल मेरिट की cut off में कितना अंतर रहता है। तो पहला क्वेश्चन आपका मैं पहले क्लियर कर देता हूं कि इस बार cut off क्या रहेगी। तो मैं आपको बताऊं कि पिछले पेपर और इस पेपर में जो फर्क है, दो बड़े बड़े फर्क है, आप सभी को अच्छे से पता है, आप सभी समझ आ रहा है, आपको पता है कि एक जो बड़ा फर्क है वो तो ये है कि इस बार जो पोस्ट है वो पिछली बार की बजाय आधी है, यानी दो हजार पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पोस्ट है, जबकि इस बार जो फॉर्म अप्लाई है वो पिछली बार से ज्यादा है। फॉर्म जो अप्लाई हुए हैं वो पिछली बार से कहीं ज्यादा है, ठीक है, तो यानी कंपटीशन लेवल बढ़ गया है। लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ एक ये आया कि क्वेश्चन में माइनस मार्किंग दे गई है, जिसकी वजह से कंपटीशन तो बढ़ा है लेकिन जो आंकड़े हैं मेरिट के वो नीचे रहेंगे। दोनों चीजें एक साथ हो गई है। अगर माइनस मार्किंग नहीं होती तो सीधी सी बात होती कि पिछली मेरिट जो गई थी या पिछले मेरिट के जो आंकड़े थे फाइनल मेरिट के, तो इस बार भी वो आंकड़े क्रॉस करेगी, ये सीधा सा स्पष्ट हो जाता। लेकिन इस बार जो बच्चों के जिनके नंबर कम आए उनका क्वेश्चन ये रहता है कि सर इस बार तो मेरिट पिछली बार से नीचे जाएगी। तो मैं पहले तो cut off के लिए बता देता हूँ लाड लो कि जो cut off रहेगी वो फिजिकल की cut off में ज्यादा अंतराल नहीं आएगा, पिछली फिजिकल की cut off और इस फिजिकल की cut off में ये ध्यान रखिएगा। उतने आंकड़े हो सकता है कि दो से चार या चार से पांच नंबर तक का फर्क आए और वो भी नॉर्मलाइजेशन के बाद में बहुत कम हो सकता है, क्योंकि जो नॉर्मलाइजेशन शब्द जो जुड़ता है वो कई नंबर बढ़ा देता है, इसलिए फिजिकल के आंकड़े में ज़्यादा चेंजिंग होने के चांसेस कम है। और हाँ, हो सकता है कि दो से चार नंबर नीचे ही रहे, ऊपर जाने के चांस कम है। लेकिन जो फाइनल मेरिट के लिए है, पहले बात तो फिजिकल से फाइनल मेरिट में इस बार अंतर बहुत कम रहेगा। माइनस मार्किंग के कारण पिछली बार अब तक तो अंतर बहुत ज्यादा था, कई जगह बारह बारह नंबर है, दस दस नंबर ऊपर, चौदह चौदह नंबर ऊपर भी जाती है, पिछली बार गई भी है। कुछ ऐसे स्टेट है जहां पर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर भी अंतराल रहा है। लेकिन इस बार मैं बताऊं जिन स्टेटों में एक दो तीन चार का अंतराल रहा था उनमें इस बार जीरो अंतराल रहने वाला है। तो इस बार जो फाइनल मेरिट है और cut off है, इन दोनों में बहुत ही कम अंतराल रहने वाला है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो कितनी ऊपर जा सकती है तो मैं आपको बताऊं कि मान के चलिए कि आप फिजिकल फाइट कर ली तो उसके बाद में अगर आपके प्लस पांच है या इससे ज्यादा है, जो बड़े बड़े राज्य इनसे बिलोंग करते हैं तो, और अगर आप मान लो कि आपके जो स्टेट जैसे छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, मेघालय, मणिपुर, असम, ये बांग् अपना बंगाल, केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ये वाले राज्य है, तो यहाँ पर तो प्लस पांच जाने की भी बहुत ही कम चांस होते हैं, ठीक है लाड लो।
तो अब फिजिकल के आंकड़े भी आ जाएंगे और बहुत जल्दी आपकी फिजिकल cut off भी आने वाली है। जय हिंद, जय भारत।